आज की इस वीडियो में मैं आपको batane wala hu my jio app से Jio sim का recharge kaise karen. दोस्तों अगर आप भी my jio application की मदद से अपने सिम का recharge करना चाहते हैं या फिर किसी का भी सिम का recharge करना चाहते हैं my jio application की मदद से, और दोस्तों अगर आपको पता नहीं है तो फिर वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज की इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में batane wala hu। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Info Hindi में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों my jio application की मदद से Jio sim का recharge करना काफ़ी ज़्यादा आसान है। बस आपको वीडियो को ध्यान से लास्ट तक पूरा देखना है, तभी जो है आपको सब कुछ समझ में आने वाला है। अगर आप एक भी स्टेप मिस कर जाते हैं तो दोस्तों आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा, इस वजह से वीडियो को पूरा ज़रूर से देखिएगा। सबसे पहले आपको my jio application को ओपन कर लेना है। अगर आपने अभी तो वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब दोस्तों यहाँ पे जैसे आप आ जाते हैं my jio app के अंदर, यहाँ पे जो है होम पेज के अंदर ही आपको recharge का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले हम जान लेते हैं अपना jio number का recharge kaise karen. इसके लिए सिंपली आपको recharge वाले ऑप्शन पे एक मरतबा क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जैसे आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे काफ़ी सारा प्लान आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं डेढ़ जी बी पर डे वाला प्लान है, दो जी बी, एक जी बी, तीन जी बी। यहाँ पे जो है आपको जो भी प्लान का recharge करना है आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। हम यहाँ पे वन जी बी डे वाला प्लान पे सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पे इसके अंदर तीन प्लान है, 209 का 28 दिन के लिए है, एक जी बी डेली का, 179 में 24 दिन के लिए है और 149 में 20 दिन के लिए। हम सिंपली ये वाला करना चाहते हैं। यहाँ पे हम बाई वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों जैसे आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे थोड़ा देर इंतजार करना है आपको और यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आने के बाद आपको पेमेंट करने के लिए बोला जाएगा। आप जो है, अ, यहाँ पे पेटीएम से पेमेंट कर सकते हैं, व्हाट्सएप से, और यहाँ पे कोई यूपीआई आईडी से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। ऐड न्यू यूपीआई पे आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे आप वॉलेट से भी पेमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको एटीएम कार्ड से पेमेंट करना है तो यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। एटीएम का आगे का पीछे का नंबर आपको यहाँ पे डालना है और दोस्तों एटीएम कार्ड से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। हम यहाँ पे यूपीआई से करने वाले हैं पेटीएम का, तो सिंपली हम यहाँ पे पेटीएम यूपीआई पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे आने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। अब दोस्तों सिंपली आपको जो पे का ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, आपका पासकोड या फिर यूपीआई पिन पूछा जाएगा, सिंपली आपको यहाँ पे डाल देना है। जैसे आप अपना पासकोड यहाँ पे डाल देते हैं, कुछ इस प्रकार से जो है आपके सामने ऑप्शन आएगा, आपको यहाँ पे थोड़ा देर इंतजार करना है और दोस्तों आपका पैसा कट जाएगा और उसके बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार से आपका recharge हो जाएगा। चलिए अब बात कर लेते हैं, अगर आपको दूसरे नंबर पे recharge करना है, अपना नंबर पे नहीं करना है, दूसरे के Jio sim पे recharge करना है, तो आप कैसे कर सकते हैं। सिंपली जो है आपको होम पेज पे आ जाना है। होम पेज पे आने के बाद दोस्तों आपको नीचे के साइड में जाना है और यहाँ पे recharge फॉर ए फ्रेंड पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, आपको जो है मोबाइल नंबर डाल देना है, जो भी दोस्त का आप recharge करना चाहते हैं उसका मोबाइल नंबर।
जैसे आप यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल देते हैं, सिंपली आपको यहाँ पे जो प्रोसेस का ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। फिर से जो है आपको कोई भी एक प्लान सेलेक्ट कर लेना है और दोस्तों यहाँ पे सिंपली हम वन जी बी डे वाला सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे आपको वन फोर्टी नाइन या फिर जो है जो भी recharge करना है उसके बगल में बाय वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आने के बाद सेम प्रोसेस है, आपको जो है यहाँ पे काफ़ी सारा पेमेंट का ऑप्शन मिल जाता है, आप कहीं से भी पेमेंट करके recharge कर सकते हैं, तरीका सेम है। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।